Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें science एंड टेक के अलग अलग टॉपिक्स को हम डिस्कस करते हैं। आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो ऐसे कुछ chemicals के बारे में पढ़ने वाले हैं जो आप रोजाना के जीवन में बहुत ज़्यादा प्रयोग करते हैं। तो ये जो चैप्टर है chemistry in everyday life, हमारे रोजमर्रा के जीवन में कहाँ कहाँ chemistry आती है, कौन कौन से रासायनिक पदार्थ हम इस्तेमाल करते हैं, कौन कौन से chemicals हम इस्तेमाल करते हैं, उनका क्या प्रयोग होता है, किस तरीके से प्रयोग होता है, इस तरीके की चीज़ें हम बात करेंगे। जैसे कि आपने chemistry लैब में देखा होगा कि कई तरह की चीज़ें हम एक्सपेरिमेंट करते थे, वहीं अगर हम उद्योगों में चले जाएं तो वहां पर मेट्रिक टनों में उनका उत्पादन होता है और उनकी कहीं ना कहीं कोई कमर्शियल वैल्यू होती है, उनकी वाणिज्यिक कई तरह की वैल्यू है, कई तरह का मूल्य है। तो ये कैसे कौन-कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट chemicals हैं जो हमारी life में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, महत्वपूर्ण है हमारे लिए, आज उनके बारे में समीक्षा करने वाले हैं। तो शुरू करेंगे हम chemicals एंड देयर यूजेस या फिर chemistry in everyday life, हमारे रोजमर्रा के जीवन में कहाँ कहाँ रसायन विज्ञान आता है। उससे पहले लास्ट सेशन में मैंने सीमेंट्स के बारे में आपको बताया था, उसके क्वेश्चन सॉल्व करते हुए आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि भाई क्या क्वेश्चन था। Who is known as the father of concrete technology, ये मैंने आपसे पूछा था। कंक्रीट प्रौद्योगिकी के जनक के रूप में किसे जाना जाता है। तो इसके बारे में अगर हम बात करें कि भाई कंक्रीट टेक्नोलॉजी के बारे में किसने हमको बताया था, तो 1824 में मैंने आपको बताया था कि भाई कौन थे, तो उस समय जोसेफ एस्पीडन ने एक नॉर्मल पोर्टलैंड सीमेंट का डेवलपमेंट किया था। लाइमस्टोन में जो है उन्होंने क्ले को मिलाया था और वो जम गई थी, तो उससे शुरुआत हुई थी। लेकिन 1840 में इस पर डिटेल्ड स्टडी इन्हीं के बेटे ने की थी, जिसका नाम क्या था, इनका नाम था विलियम एस्पीडिन। तो विलियम एस्पीडन को कंक्रीट प्रौद्योगिकी के जनक के रूप में जाना जाता है। तो ये आंसर क्या हो गया यहाँ पे आपका, बी आंसर हो गया। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, which one of the following industries uses limestone as a raw material. निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में उपयोग करता है? यही बताना है आपको, लाइमस्टोन कहाँ यूज होता है। तो मैंने आपको जब सीमेंट्स पढ़ाए थे तो सबसे ज्यादा क्या चीज इस्तेमाल होती है, चूना पत्थर ही होता है। तो भाई सीमेंट इंडस्ट्रीज में ही इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका आंसर भी क्या होगा, बी ही होगा। तो सीमेंट इंडस्ट्री का जो सबसे मेजर इंग्रेडिएंट है, सबसे मुख्य जो सीमेंट बनाने में उपयोग किया जाता है वो क्या है आपका, तो उसका नाम है आपका चूना पत्थर या फिर लाइमस्टोन, ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो ये लास्ट सेशन के क्वेश्चन थे, आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा कोई भी तरह के डाउट्स हैं इन सोशल मीडिया हैंडल पे जुड़ सकते हैं। इसकी पीडीएफ जो है इस टेलीग्राम ग्रुप से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और शुरू करते हैं हमारा चैप्टर जो हम पढ़ने वाले हैं chemistry in everyday life, की जो रसायन विज्ञान है हमारे रोज़मर्रा के जीवन में कैसे महत्वपूर्ण हो जाता है। तो भाई chemistry play a vital role in our daily life. It is present in everything we see and touch, and from the food we eat to the air we breathe and the sum of examples how chemistry is present in our daily life are so many. मतलब हमारी सुबह जब होती है और रात जो होती है, या हम सो भी रहे होते हैं, हम जो श्वास ले रहे हैं वो भी chemistry ही है, कोई ना कोई पदार्थ है। इसके अलावा हम कुछ खाते हैं वो भी chemistry कोई रासायनिक प्रोडक्ट है। हम सुबह ब्रश करते हैं वो भी एक रासायनिक पदार्थ है। तो chemistry हमारी पूरी लाइफ में, हम ब्रश यूज़ कर रहे हैं, हम पेस्ट यूज़ कर रहे हैं, हम food यूज़ कर रहे हैं, हम डिटर्जेंट यूज़ कर रहे हैं, हम सोप यूज़ कर रहे हैं, हम माचिस यूज़ कर रहे हैं, हम व्हीकल्स यूज़ कर रहे हैं, हर जगह तो chemistry है। तो भाई जो रसायन विज्ञान है हमारे दैनिक जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हम जो कुछ भी देखते हैं और छूते हैं उसमें मौजूद भोजन से लेकर हवा जिसमें हम सांस लेते हैं मौजूद है, और हमारे दैनिक जीवन में रसायन कैसे मौजूद हैं इसके कुछ उदाहरण भी देख लेते हैं कि भाई कौन-कौन से एग्जाम्पल्स हैं जो हमारी डे टू डे लाइफ में देखने मिलते हैं और कहाँ-कहाँ देखने मिलते हैं। तो बहुत हम पानी पीते हैं वो भी एक क्या है, एक केमिकल ही है। तो एच टू ओ भी तो एक केमिकल ही हो गया आपका। तो ऐसे हम बहुत सारी चीज़ें अगर बात करें तो देखते हैं। तो अगर हम बात करें cooking एंड food science में, जो भी हम खाना पकाते हैं बनाते हैं उनमें भी chemistry लग रही है। हम कई चीज़ों को मिक्स करते हैं, वहाँ उनमें रिएक्शंस होती हैं, फिर एक नया प्रोडक्ट बनता है। Chemistry is use to understand the chemical reaction that play place during cooking and food preservation and to develop new recipes and food product. जैसे हम अचार बनाते हैं वो कई दिनों तक चलता है, पापड़ बनाते हैं कई दिनों तक चलता है। तो ये क्या है, इसमें भी तो chemistry लग रही है कि वो कई दिनों तक जो है अच्छे से उनकी शेल्फ लाइफ जो होती है वो ज़्यादा होती है। इसके अलावा इन्वायरमेंट science भी है। Chemistry is use to understand and address environmental issues, जैसे पॉल्यूशन और क्लाइमेट चेंज को समझने में भी हमें मदद करती है chemistry, कि भाई अगर हम जीवाश्मों को जलाएंगे, फॉसिल्स को जलाएंगे तो ज़्यादा प्रदूषण होगा, ये भी हमें chemistry बता रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें medicine में, जो भी medicine हमने बहुत सारी medicine पढ़ी थी तो उसमें भी क्या है, chemistry है। हर drugs का एक अलग अलग काम है। तो use to develop new drugs and medical treatments and to understand how the human body works, तो इसमें भी मदद करती है। पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स, जैसे हम शैम्पू यूज़ करते हैं, साबुन यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ों में भी क्या है, chemistry ही है। इसके अलावा टेक्सटाइल एंड क्लोथिंग, जो हम कपड़े पहनते हैं उसको भी प्रेजेंट, अ, बनाने में, उन क-, कपड़ों को कलर करने में, उन पर डिज़ाइन करने में भी chemistry लगती है। इसके अलावा अगर हम बात करें एनर्जी, ऊर्जा बनाने में, the electricity that we use in our home is often produced by chemical reactions. जो भी इलेक्ट्रिसिटी बन रही है उसमें भी आपकी क्या है, केमिकल रिएक्शन हो रही है। ट्रांसपोर्टेशन, अब भाई transportation, chemistry use in the production of fuels. हम जो भी ईंधन इस्तेमाल कर पा रहे हैं वो chemistry की मदद से कर पा रहे हैं, उसी की मदद से गाड़ियाँ चल पा रही हैं, उनके स्पेयर पार्ट्स बन पा रहे हैं। तो also in the production of material for cars, planes and other vehicles. तो जितनी भी चीज़ें हैं वहाँ chemistry तो लग ही जाती है। तो हमने कितने सारे क्षेत्र देख लिए। तो इसमें अगर हम बात करें खाना पकाने और खाद्य विज्ञान में हमने देख लिया, पर्यावरण विज्ञान में देख लिया, चिकित्सा के अंतर्गत देख लिया, व्यक्तिगत देखभाल उत्पाद जैसे साबुन, शैम्पू इनमें आ जाता है, कपड़े जो हम पहन रहे हैं उसके अंदर ऊर्जा के अंतर्गत, परिवहन के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आ जाती हैं।
इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो हम रोज़मर्रा में देखते हैं। तो there are countless chemicals with a wide range of uses. आज वैसे मैं आपको 10 ऐसे इंपॉर्टेंट chemicals बताऊंगा जो हमारी life में बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और chemistry पढ़ते समय ही आपको पता होने चाहिए। लेकिन साथ-साथ ऐसी कई ऐसी बेसिक चीज़ें हैं उनको भी हम देखते हैं। जैसे कॉमन एग्जाम्पल्स में क्या आ जाएगा, तो पानी आ जाएगा, एच टू ओ हम पीते हैं, सिंचाई में उपयोग होता है, उद्योगों में यूज़ होता है, पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा क्लोरिन की बात करें, ये एक डिसइंफेक्टेंट की तरह वाटर ट्रीटमेंट, मतलब जो पानी की प्यूरिफिकेशन होता है उसमें क्लोरिन का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा अगर हम बात करें C O two is used in the production of beverages, हम कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं उसके अंदर सी ओ टू मिलाई जाती है, सोडाज वगैरह में, फायर एंड एक्सटिंग्विशर में, रेफ्रिजरेशन में, बहुत सारी जगह पे सी ओ टू का इस्तेमाल किया जाता है। मीथेन, मीथेन सी एच फोर का भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है फ्यूल सोर्स में। हम जितने भी फ्यूल देखते हैं, एल पी जी वगैरह हो गया आपका, इनके अंतर्गत मीथेन एक बहुत इंपॉर्टेंट मटेरियल होता है as a starting material in the production of other chemicals. कई और भी जो chemicals हैं उनको बनाने में भी मदद करता है। इसके अलावा नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का भी हम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। कंपोनेंट ऑफ फर्टिलाइजर्स होता है, इनर्ट गैसेस की पैकेजिंग होती है, जो आपकी अक्रिय गैसें होती हैं उनको भी पैक करने में नाइट्रोजन गैस का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा H two O two, hydrogen peroxide एक ऑक्सीडाइजर है। कई बार आप ई एन टी स्पेशलिस्ट, कभी कान में दर्द होता है तो डॉक्टर कान के अंतर्गत एच टू ओ टू मिला देता है, या कभी चोट लग जाती है तो सबसे पहले घाव को साफ करने के लिए एच टू ओ टू किया जाता है, मतलब हाइड्रोजन परऑक्साइड। ये ब्लीचिंग एजेंट भी है, एंटीसेप्टिक के तौर पे भी इस्तेमाल किया जाता है। इथेनॉल की बात करें, ये अल्कोहल जो होता है सॉल्वेंट है और प्रोडक्शन ऑफ अल्कोहल बेवरेजेस में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। सोडियम क्लोराइड जो हमारा घर का नमक है, टेबल सॉल्ट है, और सीजनिंग food और प्रिजर्वेटिंग मीट, कई चीज़ों को प्रिजर्व करने के लिए, उनकी शेल्फ life बढ़ाने के लिए किया जाता है। अब देख पा रहे होंगे आप कितनी सारी चीज़ें हैं जो हम रोज़मर्रा के जीवन में प्रयोग करते हैं। ये सारी चीज़ें क्या हैं, कहीं ना कहीं कोई chemicals ही हैं जिनका बहुत ज़्यादा हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने उन्हीं चीज़ों के बारे में बात की है। इसके अलावा acetone C three H six O एक सॉल्वेंट है और एक स्टार्टिंग मटेरियल है जिससे हम और भी नए केमिकल बनाते हैं एसीटोन का उपयोग करके। तो यहाँ पे हमने कुछ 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 ही लिस्ट दी हुई है क्योंकि हमारे पास तो अनगिनत रसायन है। तो इसमें कौन कौन से देख लिए, पानी को देख लिया एच टू ओ का, इसके अलावा क्लोरीन की बात कर ली, सी ओ टू की बात कर ली, नाइट्रोजन की बात कर ली, मीथेन की बात कर ली हमने, इसके अलावा हाइड्रोजन परऑक्साइड की बात करी, इथेनॉल की बात की, नमक की बात करी, एसीटोन की बात करी। ये सारी चीज़ें जो हैं हम सामान्य उदाहरण हैं। लेकिन मैंने आपको बताया आज हम 10 ऐसे प्रमुख उदाहरण लेंगे जिनका कहीं ना कहीं बहुत प्रमुख रोल हो जाता है हमारे जीवन में और ये रसायन कहीं ना कहीं हम प्रयोग कर रहे होते हैं। तो देखते हैं कौन-कौन से हैं। तो इसमें सबसे पहली चीज़ शुरुआत की जाए तो सल्फ्यूरिक एसिड कहेंगे। सल्फ्यूरिक एसिड जिसको एसिडों का राजा कहा जाता है, ये हर जगह पे सबसे ज़्यादा जो chemicals में प्रोड्यूस होता है वो सल्फ्यूरिक एसिड प्रोड्यूस होता है। इसका फॉर्मूला जो है एच टू एस ओ फोर होता है।
हाइड्रोजन भी होता है, सल्फर भी होता है, ऑक्सीजन भी होता है। इसको अगर हम देखें ये बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, तो हम इसको पहली कैटेगरी में, ऐसे मैं आपको 10 chemicals बताने वाला हूँ आज की क्लास में जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे तो मैंने कई एग्जाम्पल दिए आपको, लेकिन जो 10 बहुत इंपॉर्टेंट है उन पर हम बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड की बात करें, कोई भी वर्ष उठाकर देख लीजिए, the sulphuric acid heads the list as the number 1 produced chemical world wide. पूरे विश्व भर में कोई भी वर्ष उठाकर देखा जाए कि कौन सा रसायन सबसे ज़्यादा बनाया गया तो उसमें मिल जाएगा सल्फ्यूरिक एसिड। द मेजर, अ, जो अगर हम बात करें यूज ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड है वो है प्रोडक्शन ऑफ फर्टिलाइजर, जो उर्वरक बनते हैं उनमें इस्तेमाल किया जाता है। Ammonium sulphate, super phosphate. However sulphuric acid is also used in other product including followings. तो इसका और भी बहुत सारी जगह यूज होता है, जैसे डिटर्जेंट्स में, घरों में कितना इस्तेमाल होता है। लेड एसिडिक ऑटोमोबाइल बैटरीज, जो आपकी, अ, लेड बैटरीज होती हैं कार वगैरह में, घर वगैरह में, उनमें भी एच टू एस ओ फोर में लाया जाता है। इसके अलावा डाई बनाने में, एक्सप्लोजिव्स बनाने में, पिगमेंट्स बनाने में, कई तरह की medicine बनाने में भी एच टू एस ओ फोर का इस्तेमाल किया जाता है। तो भाई कोई फर्क नहीं पड़ता कि वर्ष क्या है, लेकिन सल्फ्यूरिक एसिड दुनिया भर में नंबर 1 उत्पादित रसायन के रूप में सूची में आता है। सल्फ्यूरिक एसिड का प्रमुख उपयोग उर्वरकों के उत्पादन में होता है, जिसमें अमोनियम सल्फेट और सुपर फॉस्फेट, अ, सल्फ्यूरिक एसिड का उपयोग करते हैं। और मैंने बताया डिटर्जेंट में उपयोग किया जाता है, बैटरी में इस्तेमाल किया जाता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाई बनाने में, विस्फोटक सामग्री बनाने में, पिगमेंट बनाने में, drugs में इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तो पहले नंबर पे हो गया। दूसरे पे कौन आएगा? तो दूसरे पे आ जाएगा नाइट्रोजन। नाइट्रोजन गैस का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। आपने देखा होगा टायरों में गैस भरवाई जाती है, नाइट्रोजन होता है। कई ठंडी चीज़ों में आपने कभी देखा हो कि कई जगहों पे रेस्टोरेंट्स वगैरह में किसी ड्रिंक के अंतर्गत नाइट्रोजन गैस निकलती है तो एकदम धुएँ जैसा निकलता है। कई जगह पे जो आजकल <clears throat> शादी पार्टीज़ में भी इस्तेमाल किया जाता है कि आपको नीचे क्लाउड जैसा फील कराने के, कई आपने टीवी सीरियल्स में भी देखा होगा कि कई बार वो ऐसा दिखाते हैं कि भाई आसमान में है तो नीचे बादल जैसे दिखते हैं, उसमें किस गैस का इस्तेमाल किया जाता है, नाइट्रोजन में किया जाता है। तो बहुत सारे जगह इसको यूज़ किया जाता है। तो नाइट्रोजन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो nitrogen is largely an inert gas because it is commonly use as a blanketing gas, which means it protects oxygen sensitive material from contact within the air. अब देखिए जो ऑक्सीजन के संपर्क में आने पर जल सकते हैं या उनके अंतर्गत बदलाव आ सकता है, उस जगह पे हम नाइट्रोजन को एक शील्ड की तरह, एक ब्लैंकेट की तरह इस्तेमाल करते हैं बहुत ज़्यादा। ये भी एक तरीके की अक्रिय गैस है। अगर आप जैसे गाड़ी में हवा डलवाते हैं तो उसमें नाइट्रोजन आती है, क्योंकि हमारे वायुमंडल में सबसे ज़्यादा क्या है, नाइट्रोजन ही है। तो यहाँ पर इसके भी बहुत सारे इंडस्ट्रियल यूज़ हैं। लिक्विड नाइट्रोजन को भी बहुत सारी जगह पे यूज़ किया जाता है। To quickly freeze substance for processing, बहुत तेजी से आपको किसी चीज़ को ठंडा करना है तो नाइट्रोजन गैस को यूज़ किया जाएगा। It is commonly use to freeze old tyres in order to make them easier to shred for recycling purpose. जो टायर्स होते हैं जहाँ रिसाइकल हो रहा होता है वहाँ पर भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। मैंने आपको बताया कि नाइट्रोजन गैस भरवाई भी जाती है।
तो ऐसे बहुत सारी जगह है। To manufacture steel and other metals, steel और ऐसे अलग धातुओं को निर्माण में भी इस्तेमाल किया जाता है। To cool concrete improving the properties of building material, जो कॉन्क्रीट होती है गिट्टी वगैरह, उनको जो है अगर हम देखें उसको ठंडा करने में नाइट्रोजन गैस का इस्तेमाल किया जाता है। To freeze soggy ground making construction easier, जो सॉगी ग्राउंड मतलब जो नमी युक्त ग्राउंड होता है उसको सुखाने के लिए भी नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। To cool chemicals reactor, chemical reactors को ठंडा करने में, allowing chemical engineers to more effectively control side reactions, reactions को कंट्रोल करने में नाइट्रोजन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो नाइट्रोजन दूसरा पदार्थ हो गया जो काफ़ी हद तक अक्रिय गैस है, एक नॉन रिएक्टिंग गैस है, क्योंकि एक आमतौर पर एक कंबलिंग गैस के रूप में उपयोग की जाती है, जिसका अर्थ है ये ऑक्सीजन संवेदनशील सामग्री को हवा के संपर्क में आने से बचाती है। तरल हाइड्रोजन को प्रसंस्करण के लिए पदार्थों को जल्दी से जमने के लिए, उदाहरण के लिए ये आमतौर पर टायरों को फ्रीज करने के लिए उपयोग किया जाता है ताकि उन्हें पुनर्चक्रण मतलब उनका रिसाइकल किया जा सके। स्टील और अन्य धातुओं में किया जाता है, कंक्रीट को ठंडा करने के लिए किया जाता है, गीली जमीन को जमने के लिए किया जाता है, निर्माण को आसान बनाने के लिए किया जाता है, रासायनिक रिएक्टरों को ठंडा करने के लिए, रासायनिक इंजीनियरों को पार्श्व प्रतिक्रियाओं में अधिक प्रभावी ढंग से इस्तेमाल करने में नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है। तो दो चीज़ें मैंने आपको बता दी, एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एक सल्फ्यूरिक एसिड H two S O four और दूसरा हो गया आपका नाइट्रोजन। बढ़ते हैं तीसरे पदार्थ की ओर। इसके बारे में भी और भी चीज़ें हैं कि भाई आपके और भी यूजेस हैं नाइट्रोजन के, उनको भी देख लेते हैं कि भाई कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है नाइट्रोजन और लिक्विड नाइट्रोजन को। तो देखिए ये कहाँ किया जाएगा, food वगैरह में। जैसे कई तरह के मैंने आपको शुरू में भी एग्जाम्पल दिया था कि रेस्टोरेंट्स वगैरह में आपने देखा होगा कई जगहों पे नाइट्रोजन गैस निकलती रहती है, ड्रिंक्स वगैरह से से बहुत ज़्यादा फ्यूम्स टाइप के निकलते हैं, तो उसमें भी क्या होता है इसका इस्तेमाल किया जाता है। टायरों में डलवाने में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जो है कई मेडिकल पर्पज़ के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। The food industries uses the quick cooling aspect to minimize cell damage from ice crystals that commonly from during the normal freezing process. Another use in food services. Liquid nitrogen is used in refrigerator trucks to minimize the contact of food with air. अब देखिए इसका क्या है, food की रक्षा करने के लिए प्रिजर्वेशन में कि ये एयर के संपर्क में आएगा तो क्या होता क्या है, जैसे कोई भी food तेजी से खराब कब होता है, जब उसके अंतर्गत जो श्वसन दर है वो बढ़ जाती है, रेस्पिरेशन रेट जब बढ़ जाता है, तो क्या किया जाता है, नाइट्रोजन गैस को इस्तेमाल करके ऑक्सीजन के संपर्क में food वगैरह को लाने से बचाया जाता है, जिससे क्या होता है food की life बढ़ जाती है, तो इसको इस्तेमाल किया जाता है। food इंडस्ट्रीज में क्विक कूलिंग के लिए, क्योंकि बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है तो उसका इस्तेमाल किया जाता है। Damage from ice crystals that commonly come from normal freezing. अगर आप नॉर्मल फ्रीजिंग करेंगे तो उससे क्या होगा, आइस बन जाता है और आइस क्रिस्टल कई बार food को खराब कर देता है। अगर जैसे मान लिया जाए आपको कोई फल को बचा कर रखना है, आपने उसको फ्रीजर में डाल दिया, अब फ्रीजर में डालने से क्या होगा, उस फल की जो परत है उसमें पानी जम जाएगा, क्योंकि बर्फ जो है उसका टेक्सचर खराब कर देगी। तो इस जगह पे क्या अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है, नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया जा सकता है।
इसके अलावा और भी प्रिजर्वेशन में किया जा सकता है। हेल्थ केयर में मैंने बताया स्वास्थ्य में the health care industry uses liquid nitrogen to freeze blood and tissue sample as well as in cryo surgery to destroy tissue such as warts. अब देखिए हेल्थ केयर में क्या किया जाता है, जो क्रायो सर्जरी है, कई तरह के ब्लड सैंपल ले लिया, अब सैंपल अभी लिया है लेकिन खराब हो सकता है ब्लड, तो उनको क्या किया जाता है, नाइट्रोजन युक्त पदार्थ में रखा जाता है जिससे वो ठंडा बना रहे, वो डैमेज ना हो, टिश्यूज डैमेज ना हो और किसी भी पेशेंट की जो भी जानकारियां हैं उनसे सही जानकारी निकाली जा सके। इसके अलावा and at least one college chemistry clubs uses liquid nitrogen to make ice cream. Ice creams वगैरह में भी जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। No churning here, it's ready in less than a minute. तो ये जो है बहुत तेज़ी से आइसक्रीम बनाने में भी इस्तेमाल किया जाता है, बहुत जल्दी ये प्रोडक्शन करके दे देता है। तो नाइट्रोजन का हमने बात करी। निम्नलिखित उद्योगों में भी नाइट्रोजन और तरल नाइट्रोजन का उपयोग किया जाता है। कहाँ किया जाता है? तो भोजन में सामान्य हिमीकरण प्रक्रिया के दौरान आमतौर पर बनने वाले बर्फ के क्रिस्टल से कोशिका क्षति को कम करने के लिए खाद्य उद्योग त्वरित शीलन पहलू का उपयोग करते हैं। और एक अन्य उपयोग खाद्य सेवा में है, हवा के साथ भोजन के संपर्क को कम करने के लिए हम क्या करते हैं, लिक्विड नाइट्रोजन को यूज करते हैं। स्वास्थ्य में भी मैंने आपको बता दिया, स्वास्थ्य सेवा उद्योग तरल नाइट्रोजन का उपयोग रक्त और ऊतकों के नमूनों को जमाने के साथ साथ मौसा और ऊतक को नष्ट करने के लिए भी क्रायो सर्जरी में करते हैं। इसके अलावा कम से कम एक कॉलेज chemistry क्लब आइसक्रीम तो बना ही देता है क्योंकि बहुत जल्दी ये फ्रीजिंग कर देता है। अब बढ़ते हैं तीसरे पदार्थ की तरफ। तीसरा है एथाइलिन। देखिए एथिलीन की बात करें तो ये है सी टू एच फोर। देखिए गिनते जाइए, सबसे पहले हमने बात कर ली H two S O four, फिर नाइट्रोजन गैस की बात कर ली, अब एथिलीन की बात कर रहे हैं, सी टू एच फोर की बात कर रहे हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर हम इसकी बात करें तो ethylene is one of the major feed stocks for the chemical industry. कोई भी chemical इंडस्ट्रीज है तो उस पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रॉ प्रोडक्ट की तरह एथिलीन का इस्तेमाल किया जाता है, स्पेशली द प्लास्टिक इंडस्ट्री। जितनी भी प्लास्टिक इंडस्ट्री वहां यूज किया जाता है। You may be surprise to see how versatile this chemical it's used in these ways. का बहुत सारी जगह पे उपयोग है एथिलीन, कहाँ कहाँ है देख लीजिए, हर जगह इस्तेमाल किया जाता है। To produce ethylene glycol, antifreeze, styrene use to make polystyrene for used as packing and insulation, and polythene one of the most widely used plastic. आप जो पैकिंग के लिए पॉलीथीन का इस्तेमाल करते हैं उसमें भी यूज किया जाता है। एथिलीन ग्लाइकॉल, एंटीफ्रीज मतलब कि कोई चीज फ्रीज ना हो, जमे ना, तो उसको इस्तेमाल करने के लिए भी इसकी शीट का इस्तेमाल किया जाता है। Styrene to make the polystyrene for use as packaging, कई चीज़ों की पैकिंग करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। पॉलीथीन का तो इस्तेमाल आपने देखा ही है। In fact half of the ethylene produced in use to make the various type of polythene. इसका जो आधा यूज है वो पॉलीथीन बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें to make ethanol for industrial uses, जैसे मैंने आपको बताया था 2025 तक जो है हमारी जो पॉलिसी है।
बायोफ्यूल पॉलिसी, उसमें इथेनॉल ब्लेंडिंग की बात की गई है। इथेनॉल हमें कई पदार्थों से मिल जाता है, मतलब जैविक पदार्थों से मिल जाता है, तो उससे प्रदूषण कम होता है। तो इथेनॉल बनाने में भी एथिलीन का इस्तेमाल हो जाता है। तो ethanol for industrial uses by law, ethanol for human consumption must be produced by fermentation. ये कैसे बनता है? तो किण्वन की प्रक्रिया से बनता है। कई चीज़ों को सड़ा कर जो बनता है वो इथेनॉल का फॉर्म होता है, तो एथिलीन का वहां पे भी इस्तेमाल किया जाता है। To produce polyester like the polyester leisure suits of the 1970s, मतलब कि यहाँ पर बात हो रही है कई तरह के आजकल हम जो कपड़े पहनते हैं उसमें भी कॉटन की जगह पॉलिस्टर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होने लगा है, तो वहाँ पे भी एथिलीन का इस्तेमाल होता है। टू प्रोड्यूस सिंथेटिक रबर, जो रबर होते हैं टायर्स वगैरह में इस्तेमाल होती है, या सिंथेटिक मतलब कृत्रिम तौर पर जो रबर बनाई जाती है जो पेड़ पौधों से नहीं मिल रही है, वो भी एथिलीन से बना दी जाती है। तो इसके बहुत सारे यूज़ हैं। एथिलीन रासायनिक उद्योग विशेष रूप से प्लास्टिक उद्योग के लिए प्रमुख फीड स्टॉक में से एक है, और हम बहुत सारे ऐसी चीज़ें देख पा रहे हैं जैसे कि एथिलीन ग्लाइकॉल एंटीफ्रीज के रूप में, स्टायरिन पैकेजिंग इंसुलेशन के रूप में, पॉलीथीन जो सबसे व्यापक रूप में उपयोग किया जाता है प्लास्टिक के एक उत्पादन करने के लिए एथिलीन का इस्तेमाल किया जाता है। लगभग आधा उपयोग विभिन्न प्रकार की पॉलीथीन बनाने में ही किया जाता है। दूसरा मैंने बताया औद्योगिक उपयोग के लिए इथेनॉल बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा पॉलिस्टर का उत्पादन करने के लिए 1970 के पॉलिस्टर अवकाश के बाद से इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। सिंथेटिक रबर का उत्पादन में किया जाता है। तो यहाँ पर हमारे तीन पदार्थ हो गए। चौथा हमारा इंपॉर्टेंट केमिकल आ जाता है ऑक्सीजन। भाई सबसे मेन चीज़ तो ये है कि हम श्वास जो ले रहे हैं, हम जिंदा जो हैं वो इस पदार्थ के कारण है, लेकिन इसके और भी यूजेस हैं। तो some of the oxygen main roles are in following combustion process. कहीं पर भी दहन हो रहा है, कोई ईंधन जल पा रहा है, कोई फ्यूल कम हो जल पा रहा है और जिससे एनर्जी बन पा रही है, वो ऑक्सीजन की मदद से हो पा रहा है। Commercially produce oxygen is used in oxytylene, oxy oxydrogen, welding torches, कई तरह के जो वेल्डिंग्स होती हैं, क्योंकि ऑक्सीजन, आपने एक बचपन में वो एक बहुत सिंपल सा प्रोसेस पढ़ा था कि आपने एक दिया जलाया और इस दिए को ऊपर से ढक दिया अगर, तो आपका जहां ऑक्सीजन की सप्लाई बंद होगी वो दिया बुझ जाता था। तो ऑक्सीजन बहुत सारे इंडस्ट्रियल प्रोसेस में भी यूज़ होता है। स्टील मेकिंग इंडस्ट्रीज में इम्प्योरिटीज़ को जलाने के लिए, मोल्टन ओर को जो अयस्क होती हैं उनसे जो गंदगी होती है उसको हटाने के लिए। About a ton of oxygen is required per ton of steel produce, मतलब हर एक टन जो स्टील बनेगा उसमें एक टन ऑक्सीजन भी लगेगा। इसके अलावा लिक्विड ऑक्सीजन जिसको एल ओ एक्स कहा जाता है, इसको यूज़ किया जाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में, मिसाइल्स के अंदर ऑक्सीडाइजर्स जो इस्तेमाल किए जाते हैं रॉकेट्स के अंदर। The oxygen tank that use to launch the space shuttle holds about five lakh fifty thousand litres of liquid oxygen. तो भाई जो आपका मिसाइल्स वगैरह भेजी जाती हैं, स्पेस शटल्स जाते हैं कई स्पेस प्रोग्राम्स में, तो उसमें लगभग साढ़े पाँच लाख लीटर जो है ऑक्सीजन लिक्विड फॉर्म में यूज़ किया जाता है। Oxygen is also use in chemical industries to break down hydrocarbons, just carbon and hydrogen को ब्रेक करने के लिए, smaller hydrocarbons, ethylene, propylene, acetylene, which are in turn use to produce plastics, paints and other products. जो भी हम देखते हैं प्लास्टिक पेंट बन रहा है उनमें भी ऑक्सीजन का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर हमने ऑक्सीजन जो चौथा पदार्थ है इसकी भी बात कर ली, बहुत सारी प्रक्रियाओं में इस्तेमाल किया जाता है।
व्यावसायिक रूप से उत्पादित ऑक्सीजन या उपयोग ऑक्सीटिलीन वेल्डिंग मशीनों में किया जाता है। पिघला हुआ अयस्क में अशुद्धियों को जलाने में मदद करता है। तरल ऑक्सीजन का उपयोग रॉकेट में, स्पेस शटल्स में इस्तेमाल किया जाता है। हाइड्रोकार्बन को तोड़ने में इस्तेमाल किया जाता है, पॉलीथीन बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके बाद है एक और चीज़ जिसको प्रोपिलीन कहा जाता है। तो देखते जाइए, हमने बात कर ली H two S O four की, हमने बात कर ली नाइट्रोजन की, हमने बात कर ली ऑक्सीजन की, हमने बात कर ली C two H four ethylene की। इसके अलावा अभी हम बात कर रहे हैं प्रोपिलीन की। मैंने आपको बताया था कुछ दस इंपॉर्टेंट chemicals हैं जो आपको पता होने चाहिए। तो इसी में अगर हम आगे बढ़ें तो भाई प्रोपिलीन जो है वो इंटरमीडिएट है प्रोडक्शन में अदर chemical कंपाउंड्स, इसमें जो दूसरे रासायनिक पदार्थ हैं उनके उत्पादन में मदद करता है। जैसे in the production of polythene needed to produce synthetic fibres for indoor and outdoor carpet. जैसे हम घरों में कारपेट इस्तेमाल करते हैं, बाहर इस्तेमाल किया जाता है मॉल्स वगैरह में, कई ग्राउंड्स वगैरह में, तो ये जो चीज़ होती है इसमें भी प्रोपिलीन का इस्तेमाल किया जाता है। Propylene glycols for auto brake fluid, जो हमारे ब्रेक के अंदर जो ऑयल ब्रेक ऑयल्स होते हैं उनमें इस्तेमाल किया जाता है। डिटर्जेंट्स में, पेंट्स में इस्तेमाल किया जाता है। In the production of polyurethane for rigid foam insulation, कई तरह की जैसे स्पेस क्राफ्ट बन रहा है या फिर कोई ऐसे घर बनते हैं जो साउंड प्रूफ हो, हीट प्रूफ हो, तो उनमें भी ये शीट का तरह इस्तेमाल किया जाता है। In the production of various type of ABS plastics used in telephones and auto trim parts, जो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स होते हैं उनमें जो प्लास्टिक्स इस्तेमाल होता है उसमें किया जाता है। तो देख लीजिए प्रोपिलीन प्रमुख जो रासायनिक यौगिक है उनका उत्पाद कहाँ कहाँ किया जा रहा है, तो इंडोर आउटडोर कालीनों के सिंथेटिक फाइबर के उत्पादन में किया जाता है, ऑटो ब्रेक द्रव डिटर्जेंट पेंट के लिए किया जाता है, कठोर फोम इंसुलेशन के लिए पॉलीयूरेथेन के उत्पादन में किया जाता है, टेलीफोन और ऑटो ट्रिम भागों में प्रयुक्त विभिन्न प्रकार के एबीएस प्लास्टिक में किया जाता है। इसके अलावा एक और चीज़ है जो पानी को साफ करने में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, तो छठवां प्रोडक्ट हो गया हमारा क्लोरीन। तो क्लोरीन जो है इसका इस्तेमाल भी किया जाता है। Chlorine has many uses including following, लेकिन फिल्ट्रेशन में सबसे ज़्यादा यूज होता है। To produce consumer and industrial products such as plastics, pharmaceuticals, dyes, household cleaners, bleaching और डिसइंफेक्टिंग एजेंट्स जो होते हैं, या इंसेक्टिसाइड, टेक्सटाइल्स, जो कपड़ा उद्योग है जहाँ पर फार्मास्यूटिकल्स हैं वहाँ पे क्लोरीन का इस्तेमाल बहुत होता है। इसके अलावा to treat water in multiple ways, जो भी हम पानी का फिल्ट्रेशन करते हैं उसमें किया जाता है। To largely eliminate water borne pathogens during water purification in water treatment in US, to kill bacteria in swimming pools, sodium hypochlorite produce from chlorine is used. तो स्विमिंग पूल्स में पानी के फिल्ट्रेशन में इसका बहुत अधिकतम यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे इसके अलावा to act as a major reactant in the production of bullet proof vest, जो बुलेट प्रूफ जैकेट्स वगैरह बनाई जाती है उनमें भी क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है। कंप्यूटर की चिप्स में, ऑटो पार्ट्स में, ऑटोमोबाइल्स के पार्ट्स में किया जाता है। तो क्लोरीन के कई उपयोग हैं जो मैंने आपको बताया, प्लास्टिक, फार्मास्यूटिकल्स, डाई, घरेलू, अन्य कीटनाशक जो होते हैं, वस्त्र, इनके सारी चीज़ों में किया जाता है। पानी की कई तरह के ट्रीट करने के लिए किया जाता है। अमेरिका में जल उपचार संयंत्रों में जल शोधन के दौरान बड़े पैमाने पर इनका इस्तेमाल किया जाता है। स्विमिंग पूल में बैक्टीरिया वगैरह को मारने के लिए, बुलेट प्रूफ वेस्ट में, कंप्यूटर चिप्स में इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद एथिलीन डाइक्लोराइड की बात करते हैं, C two H two C L two, इसका भी इस्तेमाल बहुत होता है। The major use of ethylene dichloride is in the production of polyvinyl chloride. PVC के जो पाइप्स होते हैं आपने घरों में देखे होंगे, those white plastics use to carry water underground and throughout your home. हमारे घरों में जो पाइपलाइंस हैं जहाँ से पानी आ रहा है, घर तक पानी पहुँच रहा है, ऊपर टंकियों में पानी जा रहा है, वो पीवीसी के पाइप्स का इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी एथिलीन डाइक्लोराइड होता है। Ethylene dichloride is use in the production of polystyrene, another useful synthetic polymer. और एथिलीन डाइक्लोराइड जो है प्रोडक्शन में मदद करता है किसके, जैसे ड्राई cleaning फ्लूइड्स के, कई तरह के जो हमारे कपड़े साफ होते हैं, ड्राई क्लीन्स होते हैं, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्लोरिंग वगैरह में इस्तेमाल किया जाता है। जो शार कर्टेन्स होते हैं, जो, अ, कई तरह के बाथरूम्स वगैरह में पर्दे लगाए जाते हैं, उनमें भी ये एथिलीन डाइक्लोराइड का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा सिंथेटिक रबर जो होती है, कृत्रिम रबर, उसमें बनाने में किया जाता है। तो एथिलीन डाइक्लोराइड का प्रमुख उपयोग पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी के उत्पादन में किया जाता है। घरों में, उद्योगों में एथिलीन डाइक्लोराइड का उपयोग पॉलीस्ट्रीन के उत्पादन में किया जाता है, जो एक अन्य उपयोगी सिंथेटिक बहुलक है, पॉलीमर है। और इसके बहुत सारे हैं, ड्राई cleaning तरल पदार्थों में, फर्श पे, इसके अलावा स्नान घर के पर्दे में और सिंथेटिक रबर में। इसके अलावा फॉस्फिक एसिड, ए, ए, ये जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, phosphoric H three P O four, इसकी भी बात कर लेते हैं। तो ये जो है about three quarters of the phosphoric acid produce world wide is used in the production of synthetic phosphate fertiliser. तो उर्वरकों के निर्माण में इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। food एडिटिव्स में कई तरह के जो food में टेस्ट आते हैं उनमें इस्तेमाल किया जाता है। तो phosphoric acid is add, add as a food pH adjuster in colas for example, जो हम सॉफ्ट ड्रिंक्स पीते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं, तो उसमें जो टेस्ट आता है वो इसके कारण आता है। एज अ क्लेरिफाइंग एजेंट और एक प्रिजर्वेटिव के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल जो जंग लग जाती है उसको साफ करने में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो phosphoric act as a rust converter, converting the ferric oxide to ferric phosphate which can then easily be scrubbed off, फिर आसानी से उसको झड़ सकता है। इसके अलावा जो है जेली वगैरह बनाने में भी किया जाता है। तो दुनिया भर में उत्पादित फॉस्फोरिक एसिड का लगभग तीन चौथाई जो सिंथेटिक फॉस्फेट उर्वरकों के उत्पादन में किया जाता है। दूसरा खाद्य योग्य जो मैंने बताया कि जो food इंडस्ट्रीज़ है, food एडिटिव है, उसमें किया जाता है कि ताकि food को अच्छा टेस्ट दिया जा सके। इसके अलावा जंग हटाने वाले पदार्थ के रूप में किया जाता है। फिर देखिए अमोनिया, अमोनिया का भी बहुत ज़्यादा उपयोग फर्टिलाइजर्स में किया जाता है। तो अगर हम बात करें well over half of the ammonia produce world wide is used in agriculture. अब जितने उर्वरक होंगे कहाँ होगा, कृषि में ही इसका यूज़ किया जाएगा। तो it use to produce liquid fertilizers that contain ammonia, ammonium nitrate, urea, and it was use in the production of ammonium nitrate fertilizers. तो मैंने आपको बताया it use in the production of cotton, defoliation, stripping leaves to make cotton easier to pick. जो ये इसका इस्तेमाल किया जाता है अमोनिया का, जिससे, अ, जो कपास का उत्पादन होता है और कपास पेड़ से बहुत आसानी से निकाला जा सके उसमें किया जाता है। इसके अलावा it used as a make anti fungal agent for certain fruits. कई फ्रूट्स के ऊपर फफूंदी ना लगे, फंगस ना लगे, तो उससे बचाने के लिए भी अमोनिया का इस्तेमाल किया जाता है। दुनिया भर में उत्पादित अमोनिया का आधे से अधिक कृषि में उपयोग किया जाता है और मैंने आपको बताया इसका उपयोग तरल उर्वरकों के रूप में किया जाता है। इसके अलावा इसका उपयोग कॉटन डिफोलिएशन के उत्पादन में किया जाता है, जिससे कपास को चुनना आसान होता है। इसका उपयोग कुछ फलों के एंटी फंगल एजेंट के लिए भी किया जाता है। इसके अलावा अमोनिया की बात करें तो ammonia is used in the production of other chemicals and products, जिसमें अगर हम बात करें nitric acid, dye, sulpha drugs, cosmetic, vitamins, इनमें भी किया जाता है। तो ये जो देखा जाए as a complexing agent in mining, जो खदान वगैरह होता है उनमें किया जाता है, मेटल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है, रेफ्रिजरेशन में किया जाता है, इंडस्ट्रीज़ में जो उद्योगों में रेफ्रिजरेशन होता है, जमाव होता है, उसमें किया जाता है। As a curing and a protective agent in leather industries, अब जो चमड़ा उद्योग होता है उसमें भी अमोनिया का भरपूर इस्तेमाल किया जाता है। तो अमोनिया का उपयोग अन्य रसायनों और उत्पादों के उत्पादन में किया जाता है, जिसमें नाइट्रिक एसिड, कुछ डाई, दवाएं, सौंदर्य प्रसाधन, विटामिन में किया जाता है, खनन और धातु निर्माण में किया जाता है, रेफ्रिजरेशन, प्रतिशीतन में किया जाता है। इसके अलावा कपड़ा उद्योग में एक इलाज और सुरक्षात्मक एजेंट के रूप में किया जाता है। इसके बाद सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जिसका फॉर्मूला याद रखेंगे, आपसे पूछा जाता है N A O H. N A O H की बात करें तो when a strong base is required in industry, अब देखिए बहुत सारे एसिड भी रिक्वायर होते हैं, ऐसी बेस भी रिक्वायर होते हैं, क्षार भी रिक्वायर्ड होते हैं, तो उस जगह पे सोडियम हाइड्रोक्साइड को यूज़ किया जाता है। It put in main uses in variety of industries, बहुत सारे उद्योगों में इस्तेमाल किया जाता है। तो petroleum industries, sodium hydroxide is use to increase the pH of drilling mud. जो मड होती है, जो मिट्टी होती है, उसका पीएच बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें, some countries use it to remove sulphur impurities, जो आपका कच्चा तेल होता है, जो खुदरा तेल होता है, क्रूड ऑयल होता है, उसमें से इम्प्योरिटीज़ हटाने में किया जाता है। पेपर इंडस्ट्रीज़ में जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा sodium hydroxide is use for the decomposition of road kill and if you can believe C S I to get rid of human remains, जो मानव अवशेष होते हैं उनको भी हटाने में किया जाता है। तो पेट्रोलियम उद्योग में ड्रिलिंग मिट्टी के पीएच को बढ़ाने के लिए, फिर कुछ देशों में निम्न श्रेणी के कच्चे तेल से सल्फर की अशुद्धियों को हटाने के लिए, पेपर मेकिंग उद्योगों में तंतुओं के पाचन और विरंजन में उपयोग किया जाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग रोड किल के अपघटन में किया जाता है। यदि आप सी एस आई पर विश्वास कर सकते हैं तो मानव अवशेषों से छुटकारा पाने के लिए कि कई जगह पे मानव अवशेष जो पाए जाते हैं उनको ख़त्म करने के लिए सोडियम हाइड्रोक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें, सोप जो बनता है, साबुन बनता है, उसमें किया जाता है, बायोडीजल में किया जाता है, इंडस्ट्रियल cleaning एजेंट में किया जाता है, घरों में इस्तेमाल किया जाता है डी ग्रीसिंग के लिए, कहीं पे ग्रीस लग गया उसको हटाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा food इंडस्ट्रीज़ में जो चाइनीज़ नूडल्स वगैरह होते हैं उनको बनाने में किया जाता है।
और बेकिंग इंडस्ट्री में भी बहुत किया जाता है, साबुन बनाने में, बायोडीजल में, सफाई एजेंट में और ये चीनी नूडल्स, इन सारी चीज़ों में किया जाता है। तो यहाँ पर हमने 10 तरह के chemicals मैंने आपको बताए जो बहुत ज़्यादा उपयोग किए जाते हैं। आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। Which of the following solution in water do not conduct electricity. पानी में निम्नलिखित में कौन सा समाधान बिजली का संचालन नहीं करता है या कोई भी घोल? Lemon juice, sugar solution, caustic solution या कॉमन सॉल्ट। नींबू का रस, चीनी का घोल, कॉस्टिक सोडा का घोल या साधारण नमक का घोल। इसके अलावा the class of medicinal product use to treat stresses, तनाव का इलाज करने के लिए उपयोग की जाने वाली औषधीय उत्पादों को क्या कहा जाता है? एनाल्जेसिक्स, एंटीसेप्टिक्स, एंटीहिस्टामाइंस, दर्दनाशक, रोग अणुधरक, ट्रंकुलाइजर्स, एंटीहिस्टामाइन या प्रशांतक क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर आप लोगों को बन जाएगा। इसके अलावा कोई डाउट्स आते हैं इन सोशल मीडिया हैंडल पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा इस लेक्चर की पीडीएफ इस टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड करेंगे। और भी कोई तरह के डाउट्स आएंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.